साउथ सुपरस्टार प्रभास की फिल्म Adipurush को लेकर एक दिलचस्प जानकारी सामने आई है। इस फिल्म का निर्माण Bollywood फिल्म तानाजी के निर्देशक ओम राउत कर रहे हैं। सुपरस्टार प्रभास और कृति सेनन स्टारर इस फिल्म में अब एक नई एक्ट्रेस की एंट्री होने की खबर है। इस बात की जानकारी एक लीडिंग एंटरटेनमेंट पोर्टल ने दी है। सुपरस्टार प्रभास और कृति सेनन स्टारर फिल्म Adipurush की शूटिंग काफी हद तक पूरी हो चुकी है। अब खबर है कि फिल्म में कृति सेनन के अलावा भी एक जानी मानी फिल्म स्टार नजर आने वाली है। दिलचस्प बात यह है कि इस न्यूज को खुद सोनल चौहान ने ही कंफर्म किया है। एंटरटेनमेंट पोर्टल ई टाइम्स के मुताबिक फिल्म Adipurush में एक्ट्रेस सोनल चौहान नजर आने वाली है। फिल्म में प्रभास भगवान राम का मुख्य किरदार निभाने वाले हैं और उनके विपरीत विलन के किरदार को निभाने का जिम्मा सैफ अली खान का रहेगा, जो ओम राउत की पिछली फिल्म तानाजी में भी नेगेटिव किरदार निभा चुके हैं। वहीं फिल्म में लीड रोल यानी माता सीता का किरदार निभाएंगी एक्ट्रेस कृति सेनन। जन्नत फेम एक्ट्रेस सोनल चौहान ने भी खुद इस रिपोर्ट की पक्की मोहर लगा दी है कि वो Adipurush फिल्म का हिस्सा बनने जा रही हैं। सोनल ने फिल्म के बारे में बात करते हुए कहा, हां मैं इसका हिस्सा हूं और मैं इसे लेकर बहुत एक्साइटेड हूं। ये अब तक की काफी अलग दुनिया है जैसा मैंने अभी तक काम किया है। मुझे पक्का यकीन है कि लोगों को यह फिल्म बहुत पसंद आएगी। खास बात यह है कि ये अदाकारा सोनल चौहान की पहली पौराणिक फिल्म है। हालांकि एक्ट्रेस ने अपने किरदार के बारे में बताने से इनकार कर दिया। बता दें, Emraan Hashmi स्टारर फिल्म जन्नत से अदाकारा सोनल चौहान ने अपना डेब्यू किया था। इसके बाद एक्ट्रेस साउथ फिल्मों की दुनिया की ओर मुड़ गई, जहां एक्ट्रेस ने कन्नड़ा, तेलुगु और तमिल फिल्मों में काम किया। इस दौरान वो इक्का दुक्का हिंदी फिल्मों में भी दिखाई दी। हालांकि ये फिल्में खास कमाल नहीं कर पाई। आखिरी बार एक्ट्रेस साल 2021 में रिलीज हुई फिल्म द पावर में नजर आई थी। जल्दी अदाकारा Nagarjuna starrer film the ghost में भी नजर आने वाली हैं। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।